हेलो क्लास एट वेरी वेरी गूड मॉर्निंग हावर यॉल आई होप वाल और फाइन आज हमें शुरू करना यहां से बट गॉसिप से ना अब दो अब्दूर रहमान का यह कंटिन्यू कर रहा हूं तो यहां से कर रहा है कि बट गॉसिप बिगें तो स्प्रेड ओल अबर दे टाउन जो गॉसिप था वो पूरे टाउन में फैल जुगा था तू सेविस रेप्यूटिशन मर्चंट का रेप्यूटिशन की बाद थी दो मर्चंट फाइल अनादर केस ही डिनाइड ओल रोंग दूइंग और बोट आफ अब दो फोर विटनेस हूँ इधर डिड नोट अपियर इन दो कोर्ट और प्रिटेंडेंड इग्नोरेंस क्या करता है सारे भी जितने रॉंग डूइंग थे उसने क्या किया सबको खारिश कर दिया चीक है और उसने तीन जो है ऐसे विटनेस गवाओं को बुलाया चार में से और चौता जो है वो उससे हट गया इग्नोर कर दिया नजर अंदाज कर दिया दियर रिमेन ओनली अब्डूर्रह्मान ठीक है वहाँ पर सिर्फ अड़ो अड़ो अब्डूरह्मान साब रुके थे थे दे काउंसल फोर डिफेंस सीरियसली डाउटेड द विज्टम पुटिंग सच अ मैन इन दे विटनेस बॉक्स बरता क्यूस्ट है फैदिवर्चम अटलब होता है अंकंडिशनल अमगेट तना अब्डूरह्मान- अथैंब्डूर मान टीक है जो जो वेम 2 सिर्फ उसके पास एत था अब्डूरहमान के पास जो ज्सको लोग पीटे थे फैद अबže अब अब्डूरहमान received someone he said to himself adore Abdul Rahman you have been someone to appear in the court of justice तो अपने आपसे बाते करने की आदत थी उनको तो नयाय के नयाय के जहां नयायले में उनको पेश होने के लिए जाना था इसलिए अपने आपसे बाते कर रहे थे such a place is worthy of respect और वहां पे आदर का भाव होता है that means that he must not go there without wearing shoes तो उसने का उन्होंने का कि वहां जाएंगे ठीक ठाक बन कर जाएंगे अपना जूता हुता पहन के he managed to get hold of pair of for the occasion not to look respectable but to show defense to a place worthy of respect वो यह बताने के लिए नहीं जा रहे थे कि occasion पे इस तरह से जूता पहने लेकिन यह बताना चाहा रहे थे वो respectable दिखने के लिए नहीं लेकिन वो जो जगा है place worthy जगा है उसको respect करते हुए इस तरह से करना चाहते थे हैं at every hearing he went to the court in his godhari प्रते कव hearing में वो गोडरी के साथ जाते थे carrying his shoes in his hand according to the custom of shindhi villagers when he was called to give evidence he put them on the visit on with ceremony his godhari was folded lengthwise and draped like a scarf around the neck he had hardly stepped in when the liver livered livered cover the person who wore uniform as similar to servants to jesse or on your son why me हो जाते थे गोडरी को लपेटे हुए ठीक है और ऐसा प्रतीत होता कि जैसा कोई servant कपड़ा पहना हो so living pain of the court asked him to leave his shoes outside as the other man of low status did ठीक है तो वहां का जो प्यून होता था था उनको कहता था कि आप बाहर ही निकाल कर गया है जूता होता ठीक है और ठीक ठाक से आए अब्दो अब्दुर्राह्मान said अब्दुर्राह्मान to himself अपने आप से कहते हैं तो कोल्ट प्यून is asking you to enter barefooted कोल्ट रूम कहता है कोल्ट रूम में जाने के लिए जो प्यून रहता है उनको नंगे पाउन जाने के लिए कहता है and so appear respectful और आदर पुर्वक आप ठीक से खड़े हो जाएं ठीक से आ जाएं tell him you procured procured means obtained tell him you procured the shoes for that very purpose ठीक है उस purpose के लिए उस तुमने पहना है he did as he was bitten by his inner self and walked in with his shoes on when the magistrate saw him he laughed जब magistrate ने देखा रह्मान को तो वो हसा as he took his stand in the witness box the magistrate asked him why he was wearing his godri around his neck उनसे पूछा की गोदरी जो है तुमने ये अपने गले में क्यों बांध रखा है अब्दूर रह्मान looked involved and communicated the question to himself in his usual fashion अड़ो अब्दूर रह्मान he said you are in courtroom court now so answer with due care तो ध्यान से आंसर दीजिए और कर रहा है कि अपने आप से बाते करते हुए कि तुम एक court में हो अभी तो ध्यान से आंसर दो अब्दूर रहा है कि वो अपने गले में दुपट्टा या फिर इस तरह से चीज़ों को लपेटते हैं अराउंड यूव दर उसके बात करता है कि and that you have done likewise अब्दूर रह्मान डूली अब्दूर रह्मान को सपत दिलाने के लिए अब्दूर रह्मान को सपत दिलाया गया in the presence of God I swear that I shall speak the truth the whole truth and nothing but the truth कहता है कि मैं भगवान को साक्षी मान करके यह कहता हूं कि जो भी कहूंगा सत्य कहूंगा सत्य किसी वा कुछ भी नहीं कहूंगा अब्दूर रह्मान रिपीटेट दो रेस्पेक्टिफुली वट इस और नेम अडू अडू अब्दूर रह्मान दसे रिष्टेडर वर्स तो नू यूर नेम तो अपने आप से बाते करते हैं और कहते हैं कि यह आपका नाम जाना चाहते हैं देन तर्निंग तो अब्दूर रह्मान उसके बाद अपना नाम बताते हैं और वहां पर हसी मजाक होती है निया आयले में तब मेस्ट्रेट आफर एंजोएंग दिशुएशन फोर वाइल बिगन तो शू अनॉइन और कुछ चंड जो है इन जो आए मनरंजन करने के बाद वो गुस्से से लाल पीले हो जाते हैं वन आफ दे एड़ोकेट एक्स्पेंट तो हिम दाट विट्नेस वास इन्द हैबिट ऑफिकिंग इन इस मैनर और एक उसमें जो अधिवक्ता होता है वो कहता है कि इस तरह से इनकी हैबिट है इनकी इस तरह के बाते करने के यह रिलिजन आज दस अबरिनेट आफिसर तुमारा धर्म क्या है अब्दुर रह्मान पोजिए अंड पॉंडर्ड अड़ोड अड़ोड रह्मान ही कॉशन हिंसेल्फ अपने आप से बाते करते हैं यूव आप सौन तूट पिक दूट और तुमने सच बोलने के लिए कसम खाई है अगर मैं ऐसा कहता हूं कि मैं हिंदू हो तो मुसलम को बुरा लगता है मुसलमान कहता हूं तो हिंदू को बुरा लगता है तो वह कन्फ्यूज नहीं होना चाहते थे सब्सक्राइब और इस प्रब्लम को तुम सेंट सचल से कर सकते हो समधान कर सकते हो तो बागी जो चीजें हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे आप प्रक्योड का मतलब देख लिए जो अप्टेंड होता है और प्रप्लेक्स जो कि हमने अभी-भी यहां पड़ा इसका